कमज़ोर बालों को ज़्यादा मजबूत, लंबा और खूबसूरत बनाने का आज हम आपको बहुत ही बेहतरीन सा तेल बनाना बताएंगे दोस्तों, एलोवेरा का तेल, जो कि आप सभी जानते हैं कि ये हमारे बालों के लिए भी अच्छा होता है और हमारी त्वचा के लिए भी बहुत ही अच्छा होता है, क्योंकि एलोवेरा में फैटी एसिड, अमीनो एसिड होते हैं। इसमें vitamin A, vitamin B twelve, vitamin C और विटामिन ए पाया जाता है, जो हमारे बालों के लिए और हमारी त्वचा के लिए बहुत ही अच्छा होता है। तो यहाँ पर हमने एलोवेरा ले लिया है, तो इसकी हमने दो डंडियाँ काट ली हैं। ये हमारे घर का ही एलोवेरा है जो हमारे घर पर लगा हुआ है और उसको हमने सुबह-सुबह ही तोड़ लिया है। और अब हम इसका पल्प निकालेंगे दोस्तों, और बहुत ही आसानी से इसका पल्प निकलता है, निकल आता है। आप भी इसे कट कर देंगे, जिस तरह से हम निकाल रहे हैं इसी तरह से आपको निकाल लेना है। पहले हमने एलोवेरा को बहुत अच्छे से धो लिया था और उसके बाद ही हमने इसको कट किया है। छोटे-छोटे आप टुकड़े बना लीजिए और इसके अंदर का जो, जो आप देख रहे हैं गूदा होता है बीच में, इसी को आपको निकालना है और इसी से हम आपको तेल बनाना बताएंगे, जो आपके बालों के लिए तो बहुत फ़ायदेमंद है ही है और उसके साथ ही आपकी त्वचा के लिए भी बहुत अच्छा है। इसको आप अपने फेस पर भी लगा सकते हैं, हाथ पैर सब कहीं आप लगा सकते हैं। और अगर बालों में आप इसको लगाते हैं तो आपके बाल बहुत ही ज़्यादा लंबे, घने और खूबसूरत हो जाएंगे। अगर कमज़ोर बाल हैं, बहुत झड़ते हैं, तो आप इस तेल को ज़रूर लगाइए, इससे आपके बाल हंड्रेड परसेंट मजबूत होंगे और बालों का झड़ना भी रुक जाएगा। तो यहाँ पर हमने पूरा पल्प निकाल लिया है और इसको अब हम मिक्सी जार में डालेंगे और इसको हम पीस लेंगे। बहुत ही सरलता से इसका जो पल्प होता है पीस जाता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं आती है इसको पीसने में। अगर आपके सिर में खुजली होती है, लाल लाल से दाने निकले हुए हैं, तो ये आपके सिर की त्वचा के लिए भी बहुत अच्छा है। तो इसको हमने पीस कर रेडी कर लिया है। एक कटोरी में हम ये पूरा पल्प निकाल कर रख देंगे और हम आपको दिखा देते हैं कि ये आधी कटोरी के करीब हमारा पल्प निकल कर तैयार हुआ है। ये एलोवेरा जेल है, तो आपको रेडीमेड जेल नहीं लेना है। आपके घर में अगर पौधा है या कहीं आपको पौधा मिल जाए तो आप उसकी पत्तियां ले आइए और घर पर ही इसको आपको बनाकर रेडी करना है। यहाँ पर हम लेंगे नारियल का तेल। जितना हमने एलोवेरा जेल निकाला था उतना ही हम ले लेंगे नारियल का तेल। इस नुस्खे को आप नारियल के तेल में ही बनाइएगा, ये बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट देगा जब आप नारियल के तेल में इसको बनाएंगी। इससे रूसी त्वचा पर लाल चकत्ते, पपड़ीदार स्किन जो होती है वो सब कुछ सही हो जाती है। और इसको बनाने के लिए आप लोहे का बर्तन लीजिएगा दोस्तों। यहाँ पर हम लोहे की कढ़ाई लेंगे। ये हमारी छोटी कढ़ाई है लोहे की, और जब भी कोई हम हेयर रेमेडी बनाते हैं तो लोहे की कढ़ाई में ही बनाते हैं, क्योंकि लोहे की कढ़ाई में आयरन पाया जाता है जो हमारे बालों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। यहाँ पर हमने ले लिए हैं थोड़े से मेथी दाने, लगभग एक चौथाई चम्मच हमने मेथी दाने डाल दिए थे और बहुत ही स्लो फ्लेम पर हम कढ़ाई को रखेंगे।
अब इसको हम धीमे धीमे से चलाते जाएंगे, तेज़ आंच हमें नहीं करनी है, बिल्कुल धीमी आंच पर ही हमको इसको तैयार करना है, क्योंकि अगर तेज़ आंच में आप इसको पकाएंगे तो ये जल जाएगा। और इसी में हम डाल देंगे एलोवेरा का पल्प जो हमने निकाल कर रखा था, तो इसको भी हम इसी में डालकर बहुत ही धीरे धीरे से हम पकाएंगे, बिल्कुल भी हमें जल्दबाजी नहीं करनी है। इस तेल को अगर आप अपनी स्किन पे लगाते हैं, अपने बालों पे लगाते हैं, तो ये किसी भी तरह का कोई भी नुकसान नहीं करता है। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा टूट रहे हैं तो आप इसको ज़रूर लगाइए। इससे, इसको लगाने से आपके बालों का विकास होगा, आपके बाल बढ़ेंगे, रुकी हुई जो ग्रोथ होगी आपके बालों की वो भी बहुत अच्छी ग्रोथ हो जाएगी, बाल बहुत ही घने हो जाएंगे। तो एलोवेरा बहुत ही फ़ायदेमंद है आपकी त्वचा के लिए। अगर आपको बहुत ज़्यादा खुजली होती है स्किन में तभी आप इसको लगा सकते हैं। अगर आपके सिर में खुजली हो रही है तो भी आप लगा सकते हैं। रूसी है अगर तब भी आप इसका इस्तेमाल करिए, बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो पाँच से छः मिनट हमने इसको पकाया है, गैस को हमने बंद कर दिया है। तेल जब हमारा ठंडा हो जाएगा तब हम इसको छानेंगे। आप कपड़े से ही छानिएगा, छन्नी से अगर आप इसको छान कर निकालेंगी तो दो से तीन बार आपको छानना पड़ सकता है, इसीलिए हमने यहाँ पर कपड़े से ही छान लिया है इसको, ताकि एक ही बार में हमारा ये तेल अच्छे से छन जाए और बहुत ही पावरफुल तेल हमारा बनकर तैयार हो चुका है। आप जैसे नॉर्मल तेल लगाते हैं अपने बालों में, उसी तरह से आपको ये अपने बालों पर लगाना है, जड़ों पर अच्छे से लगाना है और जड़ों से लेकर के पूरे बालों पर अच्छे से लगाइए, बहुत ही ज़बरदस्त रिजल्ट मिलेगा दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और हमारी वीडियो आप कहाँ से देख रहे हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो इस तरह से ये हमारा एलोवेरा तेल बनकर तैयार है दोस्तों। आप इसको चाहें तो अपनी स्किन पे लगाएं, जैसे हम हाथों पे लगा रहे हैं उस तरह से आप भी अपने हाथ पैर अपने फेस पर लगा सकते हैं। बालों पर तो आपको लगाना ही है क्योंकि ये खास रेमेडी हमने बालों के लिए ही बनाई है, लेकिन आप इसको त्वचा पर भी लगा सकते हैं दोस्तों। वीडियो को फुल वॉच करने के लिए आपका धन्यवाद।